काइस आज हम बनाने जा रहे बबली बबल गम चोकलेट वो भी जुगाड तरीके से तो बटर फेपर को आप फोल करके साइट्स को श्टिक लगा लो उसके बाद स्टॉबेरी फ्लेवर की जो मिलकी बार आती है ना वोलो मैंने आट लिए यार मैं थोड़ी बड़ी बनाऊंगी चोकलेट तो मैंने ज्यादा लिए अगर आप छोटी चोकलेट बनाऊगे तो ज्यादा बिलकी बार नहीं लगेगी उसके बाद वाइट चोकलेट का जो लेयर है उसे इसे हटा देंगे ताकि अंदर का पिंक कलर अच्छे से दिखे अब इसके छोटे-छोटे साइस के बॉल्स बना लेंगे याद मैंने न मेरे पिछले बबली चोकलेट की वीडियो में बहुत बड़े बॉल्स बना लिये थे तो आप मैंसे बहुत सारे लोग ने मुझे कमेंट करके सजेस किया था थोड़े छोटे बॉल्स बना जाए तो और भी अच्छा जीकता तो इसलिए मैंने छोटे बॉल्स बनाए तो अभी ये बबली दिखेगी बबला या किंदर जोई नहीं दिखेगी इसके बाद पेपर पे मेल चोकलेट को फेला दो उसके उपर बॉल्स को रग दो और वाइट चोकलेट को मेल कर लो उसमें दो से तीम डॉल्स रेड रोस कलर के डालो और अच्छे से मिक्स कर लो इसके बाद बॉल्स को चोकलेट से कवर कर लो टैप कर लो और फ्रीज में सेट होने के लिए रग दो तो लीजिए तयार है हमारी बबली बबल गम चोकलेट गैज इसका टेस्ट न मुझे तो अच्छा लगा मस्ता लेकिन यार सबका टेस्ट तो अलग-अलग होता है तो आप भी ट्राइ करो और मुझे कमेंट करके बताओ तो खाओ, पियो मत, और मजे करो और लाइक शेर सब्सक्राइब भी करतो बाई